किसान भाइयों, मार्केट में तो ऐसे सरसों का सभी रंग का बीज आ रहा है, लेकिन मार्केट में सबसे ज़्यादा आजकल पायोनियर का कंपनी का चल रहा है और ये सबसे ज़्यादा इसलिए चल रहा है, दो तीन ही कंपनी है जो कि मार्केट में धाक अपना जमाए हुई है और थोड़ा पुराना है और पिछले साल भी इसका उतना ज़्यादा ख़राब नहीं हो पाया था। तो इस, इससे, उससे एक साल पहले ये बहुत अच्छा उत्पादन दिया था, मतलब पिछले साल से भी डबल दिया था और उत्पादन क्षमता भी बहुत ज़्यादा था। पिछले साल थोड़ा पाला गिरने के कारण इसका थोड़ा डाउन आया था, लेकिन वो मार्केट में बहुत ज़्यादा ये उत्पादन देने के कारण इसका लोग लगाने में बहुत सक्षम होते हैं, जिसका पैंतालीस छियालीस पायोनियर का आता है। और ये हमको सबसे अच्छा लगता है इसका, मैं दो रंग तीन रंग का लगाता हूँ, मतलब अलग अलग खेतों में अलग अलग रंग का लगाता हूँ। और 125 से 130 दिन में मध्यावधि का होता है और 125 से 130 दिन में यह तैयार हो जाता है। और ऊंचाई की बात करें तो 160 से 180 सेंटीमीटर हमारे इधर बिहार यूपी में तो इसे जलावन के रूप में भी उपयोग करते हैं, क्योंकि जलावन के रूप में ये पाँच दस रुपये बोझा के हिसाब से बिक जाता है, तो उसमें उपयोग हो जाता है। और 160 से 180 सेंटीमीटर का होता है तो आराम से उपयोग भी कर लिया जाता है। और पैदावार की बात करें तो 12 से 14 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से होता है। एकड़ में आप इसका यही आप एक देख लीजिए, बयालीस परसेंट इसका तेल का मात्रा होता है। सबसे ज़्यादा आपको अगर यूरिया अभी नहीं मिल रहा है तो सिंगल सुपर फास्फेट दीजिए पचास के जी और यूरिया के बदले, और बहुत अच्छा काम करता है तिलहन फसल के लिए। वो बहुत नाइट्रोजन के लिए आपको बहुत अच्छा होता है और सब चीज़ से बहुत अच्छा होता है। और इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता भी ज़्यादा होते हैं। वैरायटी सबसे अच्छा उत्पादन देने के लिए अच्छा होता है और तना तना गलने का समस्या भी कम रहता है और पौधे का फुटाव बहुत ज़्यादा होता है और तेल का मात्रा अधिक होने के कारण इसका लोग खरीद में खूब अच्छा तरह से आप मतलब ख़रीदते हैं। और इसका बीज की बात करें तो कंपनी द्वारा बताया जाता है जो एक अक्टूबर से लेकर तीस अक्टूबर तक आप, लेकिन मध्य रहता है बीस अक्टूबर तक। अभी जो चल रहा है वो बीस अक्टूबर तक, मध्य पच्चीस तक लोग बो देते हैं। और एक एकड़ में एक के जी बीज आपको लगेगा। पंक्ति से पंक्ति की चौड़ाई तीस से चालीस सेंटीमीटर होना चाहिए, गहराई दो से तीन सेंटीमीटर। आजकल लोग अपना सीड ड्रिल से अपना लगाते हैं तो वो देख लीजिएगा। और दो पानी लगता है, दो मतलब एक पानी अभी दे दीजिए और एक पानी थोड़े दिन बाद दे दीजिएगा, और ऐसे ही करके दो पानी से ही ये आराम से चल जाता है, जो कि बहुत अच्छा होता है और अच्छा उत्पादन भी देता है। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखें तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।